अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही delicious juicy keema pasta recipe. तो आइए देखिए, ये 2 मीडियम साइज़ के प्याज है और 5-6 हरी मिर्ची है, इसे मैंने चॉप कर लिया है। कुकर में तेल डालेंगे 3 चम्मच। इसको हम सौटे करेंगे हल्का हल्का प्याज डालकर। ये पाव किलो कीमा है, पाव किलो बोले तो 250 ग्राम। इसको हम इसमें ऐड करेंगे और थोड़ा भुनेंगे। कीमा हमने ऐड कर दिया। अब इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और आधा चम्मच नमक। इसको अच्छे से भुनेंगे। और ये 2 मीडियम साइज़ के टमाटर है, इसको भी ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से 2 मिनट भुनेंगे। इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और फिर बाद में 1 चम्मच मिर्ची पाउडर। मिर्ची हमने पहले भी डाला है, इसलिए 1 ही चम्मच यूज़ कर रहे हैं। वो कम तीखी वाली मिर्ची है ये। और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और 1 मैगी मसाला। अगर मैगी क्यूब है आपके पास तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। इसको अच्छे से भुनेंगे, मसालों को अच्छे से भुनेंगे कीमे में। ये थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ मैं ताकि मसाले जले ना। थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको थोड़ा सा भुनेंगे। अब इसमें डालेंगे हम पानी। लीड लगाकर 3 सीटी आने तक पकाएंगे। ये मैंने कुकर खोल दिया है और इसमें ऐड किया है मैंने 3.5 गिलास पानी। देखिए, क्योंकि मकरोनी मैं कुकर में ही बना रही हूँ, ये गिलास से मैंने पानी डाला है। घर के कोई भी आप गिलास से पानी डाल सकते हो। इसमें नमक ऐड कर रही हूँ मैं, इसमें नमक ऐड कर देंगे पानी के हिसाब का। और इसमें डालेंगे आधा किलो macaroni, 500 ग्राम macaroni है। ये कुकर में ऐड कर देंगे। ये मैं ऐड कर रही हूँ इसमें। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। कुकर में जल्दी बन जाता है ताकि उबालने की झंझट नहीं होती है। और जैसे हम उबाल के बनाते हैं वैसे ही बनता है। देखिए कितनी खूबसूरत और डिलीशियस लग रही है। मकरोनी डालने के बाद 2 सीटी हमें फास्ट फ्लेम पर रखना है और फिर 2 सीटी हो जाने पर गैस को बंद कर देना है और नहीं रखना है गैस पर। देखिए कितनी जूसी और डिलीशियस बनी है और इतनी खिली खिली बनी है। ऐसी आसान और simple recipe के लिए मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।